राजस्थान में लोकसभा चुनाव को लेकर सियासत जहां गर्म है, वहीं दूसरी ओर सट्टा बाजार का माहौल भी गर्म है। चुनाव को लेकर पालोड़ी सट्टा बाजार हमेशा सुर्खियों में रहता है। वहीं राजस्थान के अलग अलग सीटों से उम्मीदवारों पर सट्टा लगाया जा रहा है। वहीं सट्टा बाजार में उम्मीदवारों पर जो सट्टा लगाया जा रहा है, उससे जीत हार के संकेत मिल रहे हैं। Churu Loksabha Seat राजस्थान की हॉट सीट में से एक है। इस सीट पर सभी की निगाहें हैं। यहाँ कांग्रेस की ओर से Rahul Kaswan मैदान में हैं, जो पिछली बार बीजेपी में रहकर जीत हासिल किए थे, जबकि बीजेपी ने devendrajhajhadia को खड़ा किया है। Churu Loksabha Seat पर कांटे की टक्कर दिख रही है। ऐसे में सट्टा बाजार का माहौल काफी गर्म है और सटोरी एक्टिव हो गए हैं। वैसे इस सीट पर मतदान हो चुका है, जिसके बाद सट्टा बाजार में भाव में भी बदलाव हुआ है। Churu Loksabha Seat पर कांग्रेस उम्मीदवार Rahul Kaswan के भाव की बात करें तो पहले करीब पैंसठ पैसे के आसपास था, यानी कस्वां पूरी तरह मजबूत स्थिति में दिख रहे थे। हालांकि ताजा भाव की बात करें तो Rahul Kaswan का भाव 27 से 35 पैसे है, यानी Rahul Kaswan अभी भी मजबूत स्थिति में दिख रहे हैं। बहरहाल Churu Loksabha Seat पर जनता ने 19 अप्रैल को अपना फैसला ईवीएम मशीन में कैद कर दिया है। अब 4 जून को ही इसका फैसला होगा कि जनता ने किसे अपना आशीर्वाद दिया है। वैसे Rahul Kaswan ही इस सीट से लगातार दो बार जीत चुके हैं। हालांकि उस वक्त वह बीजेपी में थे। अगर उनकी जीत होगी तो यह कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी।